हाँ तो दोस्तों, आरती इंडस्ट्रीज के Q3 के नंबर काफ़ी फिनोमिनल आए हैं और उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको आरती इंडस्ट्रीज के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, जो रेवेन्यू का नंबर है वो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 55 परसेंटेज से बड़ा है और ये नंबर आया है 2331 करोड़ पे। और जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो यहाँ पे 347 परसेंटेज से बढ़ी है, यानी कि फोर टाइम से भी ज़्यादा यहाँ पे नेट प्रॉफिट का नंबर कंपनी का बढ़ा है और ये नंबर आया है 765 करोड़ पे। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो रेवेन्यू का नंबर है वो डबल से भी ज़्यादा हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और ये नंबर 2331 करोड़ पे आया है। तो देखिए, ये जो नंबर है ये काफ़ी फिनोमिनल है, क्योंकि अगर आपका रेवेन्यू ऑलरेडी हज़ार ग्यारह सौ करोड़ का आपका रेवेन्यू है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर आपका रेवेन्यू का नंबर डबल हो रहा है तो डेफिनेटली मार्केट यहाँ पे बहुत ज़्यादा इस पर क्रेजी रिएक्ट करेगा। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो ये नंबर 375 परसेंटेज से बढ़ा है और ये नंबर यहाँ पे 765 करोड़ पे आया है। तो देखिए, ऑलमोस्ट यहाँ पे फाइव टाइम्स हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो नेट प्रॉफिट है कंपनी का वो हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो देखिए, यहाँ पर अगर हम देखेंगे जो ऑपरेटिंग लेवरेज का कॉन्सेप्ट होता है, यानी कि एक हद के पार अगर आपका रेवेन्यू का नंबर चला जाता है तो उसके बाद वो पूरा रेवेन्यू का नंबर आपके नेट प्रॉफिट में आ जाता है। तो वो सीधा एग्जाम्पल हमें यहाँ पे कंपनी के नेट प्रॉफिटेबिलिटी में देखने को मिल रहा है। तो काफी फिनोमिनल परफॉर्मेंस यहाँ पे आरती इंडस्ट्रीज की तरफ से हमें देखने को मिला है। तो देखिए, यहाँ पे 1168 पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है। मेरे ख्याल से जो नंबर्स यहाँ पे आरती इंडस्ट्रीज के आए हैं, डेफिनेटली मार्केट यहाँ पे काफ़ी क्रेजी रिएक्ट करेगा। मुझे लगता है कि एक दो वीक के अंदर ये ऑल टाइम हाई आराम से आरती इंडस्ट्रीज का हमें ब्रेक होता हुआ नजर आएगा कि ये जो नंबर्स हैं ये काफ़ी फिनोमिनल मुझे लग रहे हैं। अगर शॉर्ट टर्म की बात करेंगे, मुझे लगता है डेफिनेटली 15 से 20 परसेंट का अपसाइड आपको देखने को मिलेगा। और उसके अलावा लॉन्ग टर्म की बात करेंगे तो देखिए कंसिस्टेंटली ये कंपनी ग्रो हो रही है और जो कंसिस्टेंट ग्रोथ दिखाती है वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट वहाँ पे आराम से किया जा सकता है। तो दोस्तों, मैं होप करता हूँ कि आरती इंडस्ट्रीज के Q3 के नंबर्स के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.